है तो वो राउंडेड शेप नहीं आती, आपको वो एकदम जो कर्वी फिगर चाहिए वो नहीं आता। तो चाहे आपके हिप्स बहुत ज़्यादा हैं या बहुत कम है, इस वीडियो को देखना तो बनता है। बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, आदमी हैं, औरत है, हर कोई किसी भी उम्र के लोग कर सकते हैं और इससे आपके नी में बिल्कुल भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अक्सर देखा जाता है जो ओवरवेट लोग होते हैं जब वो एक्सरसाइज करने जाते हैं तो यार नी में पेन शुरू हो जाता है क्योंकि पूरी बॉडी का वेट नीज पे पड़ता है। लेकिन जो आज मैं आपको एक्सरसाइजेस बताऊंगी वो वैसे ही फॉलो करिए जो जो मैं इंस्ट्रक्शंस दूंगी, और फिर देखिए कितनी जल्दी आपको फर्क भी पड़ेगा और नी में बिल्कुल भी पेन नहीं होगा। साथ साथ इस पूरे वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें क्योंकि मैं इसमें आपको बहुत सारी हेल्थ टिप्स भी देने वाली हूँ। और मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जरूर क्लिक करिएगा। अब अपनी एक्सरसाइज शुरू करते हैं। 1 2 3, अपनी नी को जितना पीछे लेके जा सकते हैं उतना आपको फायदा मिलेगा। 6 7 8 9 and 10। Well done. अब दूसरी साइड करते हैं जल्दी से। 1 2 3 4 5 6। बर्न फील हो रहा है ना आप लोगों को? मुझे भी बहुत फील हो रहा है ग्लूट्स में। 8 9 and 10। Well done. हमने फर्स्ट एक्सरसाइज बड़े ही अच्छे से कंप्लीट कर ली है। आइए जल्दी से सेकेंड एक्सरसाइज करते हैं। How to reduce butt fat fast. Second exercise मैं आपको बताती हूँ। काफ़ी लोगों को सेलुलाइट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। सबसे ज़्यादा सेलुलाइट Thighs एंड HIPS पे पाया जाता है। अब इससे अगर आपको छुटकारा पाना है तो ये वाली एक्सरसाइज रामबाण का काम करेगी। इसमें आप जब एक्सरसाइज कर रहे हो तो ध्यान रखिएगा कि आपको अपने हिप्स को एकदम टाइट करके रखना है, उसकी मसल्स को। इसके लिए हमें कुर्सी की मदद चाहिए। इस प्रकार से हिप्स को एकदम टाइट करते हुए ऊपर की तरफ उठेंगे और वापस स्क्वीज करेंगे। फिर हम नीचे जाएंगे रिलैक्स पोजीशन में और फिर हम एक बारी और उठ के एकदम स्क्वीज करेंगे टाइट से अपने हिप्स को और फिर हम वापस आ जाएंगे। इससे आपकी ग्लूट मसल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगी, जो सेलुलाइट की जितनी भी प्रॉब्लम है एकदम खत्म। चलिए शुरू करते हैं। इसमें जब हम खड़े होंगे तो ऐसे पुश करते हुए हमने आगे को आना है। एक हो चुका है, 2 and push, 3 and push and squeeze, 4 5 6 7 8 9 and 10. Well done, super proud of you. जल्दी से थर्ड एक्सरसाइज शुरू करते हैं। How to reduce butt fat fast के लिए मैं आपको एक हेल्थ टिप देना चाहूंगी। थर्ड एक्सरसाइज शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि ग्रीन टी का सेवन बहुत ज़रूरी है। अगर आप हर मील के 1 घंटे के बाद ग्रीन टी लेते हैं तो फिर देखिए कितनी जल्दी आपके हिप्स का फैट गायब हो जाएगा। जल्दी से थर्ड एक्सरसाइज शुरू करते हैं। थर्ड एक्सरसाइज शुरू करने के लिए हम लेंगे एक चेयर की मदद और हम करेंगे प्रिटेंड सिटिंग। प्रिटेंड सिटिंग का मतलब है कि हम प्रिटेंड करेंगे हम एक चेयर के ऊपर बैठ रहे हैं। इस चेयर पर नहीं, यहाँ पर हमें एक अपने लिए चेयर क्रिएट करनी है। आइए मैं दिखाती हूँ। इस तरह से हम चेयर को पकड़ेंगे इतने ही डिस्टेंस पर, आर्म्स को पूरा स्ट्रेट रखते हुए, और हम पहले अपने हिप्स को नीचे लेके जाएंगे ऐसे और होल्ड करेंगे 5 सेकेंड्स के लिए। आप देख सकते हैं मेरी जो नीज और मेरे टोज के बीच में जो डिस्टेंस है वो बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन है और फिर हम ऊपर आ जाएंगे। लेकिन जो गलती लोग ज्यादातर करते हैं वो क्या, अपनी नीज के साथ में बेंडिंग स्टार्ट करते हैं, ऐसे अपनी बैक को एकदम अकड़ा देते हैं, ऐसे करते हैं। वो बिल्कुल रॉन्ग है क्योंकि इससे आपकी नीज में बहुत ज्यादा जोर पड़ेगा और बहुत पेन भी हो जाएगा, तो इसको ना करें। आइए राइट वे से शुरू करते हैं अपनी exercise. 1 2 3 4 5 and up. 1 2 3 4 5 and up. 1 2 3 4 5। 3 counts हो चुके हैं और मुझे बहुत ज़्यादा बर्न फील होना शुरू हो गया है। आइए फोर्थ भी जल्दी से कर लेते हैं। 1 2 3 4 5। 1 2 3 4 5। इसमें आप देख सकते हैं बैक बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है, उतनी ही बेंट है जितना बैक का नेचुरल कर्व है। वेल डन, बहुत अच्छा किया। थोड़ी सी टफ ज़रूर रही होगी कुछ लोगों के लिए, लेकिन जैसे जैसे आप एक्सरसाइज करते रहेंगे आप अपने अंदर चेंजेस नोट करना शुरू कर देंगे। Don't stop and keep the workout going. Fourth exercise बताने से पहले मैं आपको देना चाहूंगी एक फैट कटर ड्रिंक की रेसिपी। बड़ी ही आसान है, आपने रोज रात को लेनी है और फिर देखिए कितनी जल्दी आपका हिप्स, थाइज और लेग्स का फैट गायब हो जाएगा जादू से। उसके लिए आपको मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे जाना पड़ेगा और उस रेसिपी का लिंक वहीं पर शेयर किया हुआ है। इंस्टाग्राम हैंडल का लिंक यहाँ पर है और मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, आप आसानी से उसको अवेल कर सकते हैं। आइए अब मैं आपको एक्सरसाइज दिखाती हूँ। इस एक्सरसाइज के लिए हमने इस प्रकार से अपनी एक एक करके लेग को उठाना है, बैक को स्ट्रेट रखेंगे, इस डिस्टेंस को अपने एल्बोज को बेंड नहीं होने देंगे, इस प्रकार से आगे नहीं झुकेंगे।
तो इसको करने के लिए अगर आपको लगता है कि आप लेग को बहुत ज़्यादा ऊपर भी उठा सकते हैं तो आप करिए, आपकी मर्जी है, लेकिन जितना मैं कर रही हूँ उतना भी बहुत बढ़िया आपको इफेक्ट देगा। आइए शुरू करते हैं। 1 2 3 4 5 6 7, बैक को बिल्कुल स्ट्रेट रखिए। 8 9 and 10। Well done, but 10 और बचे हैं अभी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10। Well done, बहुत अच्छे। Weight loss with Natasha Mohan मेरे नए चैनल का नाम है जो कि सिर्फ इंग्लिश में है। उस पर मैं अलग अलग नई तरह के वीडियोस डालती हूँ, उसे भी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अब आप देखिए कितनी जल्दी आपका हिप्स का फैट रिड्यूस हो जाएगा। इन सारी एक्सरसाइजेज में से कौन सी वाली सबसे बढ़िया लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और कौन से वीडियोस बनाऊं आप सबके लिए ये भी मुझे बताइए। और मैं चाहती हूं कि आप मेरे इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.